Hello friends, welcome back to our channel Tech Manzil. तो दोस्तों अगर मैं आपको कहूँ कि आज की वीडियो में मैं करने वाला हूँ Unboxing, Review और Giveaway एक ऐसी smartwatch का जो कि one of the lightest weight smart watch है और साथ ही साथ दोस्तों आपको फुल मेटालिक बॉडी देती है, 1.69 इंचेस का लार्ज डिस्प्ले देती है, 24/7 हार्ट रेट मॉनिटरिंग के साथ साथ एस पी ओ टू मॉनिटरिंग देती है और अप टू 20 आवर्स तक का बैटरी बैकअप देती है। और दोस्तों इस smartwatch में आपको सारे स्मार्ट नोटिफिकेशंस, कॉल अलर्ट्स और साथ ही साथ सेडेंटरी रिमाइंडर्स भी मिल जाते हैं। और उसी के साथ दोस्तों अप टू 12 वर्कआउट मोड्स के साथ साथ ये एप्पल वॉच की बिल्कुल सेम लुक देती है। और दोस्तों एप्पल वॉच के कंपैरिजन में इसका प्राइस बहुत ही ज़्यादा कम है, अराउंड 2000 से 3000 रुपीज़ में, जो कि मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। और आई पी सिक्सटी एट की वाटर रेजिस्टेंस भी मिलती है। तो दोस्तों आपका रिएक्शन क्या होगा? तो दोस्तों जैसा आपका रिएक्शन है वैसा ही कुछ मेरा रिएक्शन था, इसीलिए मैं आपके लिए ले आया हूँ आज Unboxing, Review और Giveaway haylou gst smartwatch का। haylou ब्रांड के बारे में अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बताना चाहूँगा, haylou एक ऐसा ब्रांड है जो कि एम आई के कई सारे प्रोडक्ट्स की डिजाइनिंग में काम कर चुका है और इस ब्रांड की app one of the best app है मार्केट में, जो कि आपकी smartwatch एक्सपीरियंस को और भी ज़्यादा इन्हांस कर देती है। तो इस वीडियो में दोस्तों इसकी Unboxing, Review और Giveaway करूंगा, बीच में कभी भी इसका Giveaway अनाउंस कर दूंगा, तो वीडियो के एंड तक बने रहिए। और साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो का लाइक टारगेट अराउंड 500 प्लस लाइक्स, तो ज़रूर इसको लाइक करिए। और अगर आपने अभी तक Tech Manzil को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि हम ऐसी लेटेस्ट बजट प्रोडक्ट्स की Unboxing, Review और Giveaway वीडियोस लाते रहते हैं और जितने भी प्रोडक्ट्स मार्केट में लॉन्च होने वाले होते हैं उनके डील्स और ऑफर्स सबसे पहले यूट्यूब पे पोस्ट कर देते हैं। और दोस्तों एक बात और, अगर आपका इंटरेस्ट चाइनीज प्रोडक्ट्स को बाय करने में नहीं है तो मैं आपको एक और सरप्राइज देने वाला हूँ वीडियो के एंड में, क्योंकि दोस्तों made in India smart watch इससे भी कम प्राइस में मार्केट में लॉन्च होने वाली है और उसका Unboxing, Review और Giveaway मैं सबसे पहले यूट्यूब पे ले आऊँगा। तो उसके बारे में भी अगर आप डिटेल जानना चाहते हैं वीडियो के एंड में तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो सबसे पहले दोस्तों जैसा मैंने आपको बताया ये है haylou की smartwatch GST और दोस्तों ये ब्रांड न्यू smartwatch है haylou ब्रांड की तरफ से। और अभी तक इस ब्रांड में ज़्यादातर अराउंड 5000 से 6000 की smartwatch आती है, जस्ट लाइक एम आई की। तो दोस्तों ये smartwatch बजट कैटेगरी की smartwatch है जो कि आपको 2000 से 3000 पे मिल जाएगी। लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। तो सबसे पहले अगर Unboxing से पहले मैं आपको इसके कुछ फीचर्स बताऊं तो मैं बताना चाहूँगा, जैसा आप इधर देख सकते हैं इसमें आपको 24/7 हार्ट रेट मॉनिटरिंग मिल जाती है, एस पी ओ टू ट्रैकिंग मिल जाती है, आई पी सिक्सटी एट की water resistance, 12 workout mode, sleep monitoring और साथ ही साथ 7 दिन की बैटरी लाइफ एक्टिव यूज़ के साथ। और अगर आप बैटरी सेवर मोड ऑन करते हैं तो आपको अप टू 20 डेज तक की भी बैटरी लाइफ मिल जाती है। तो दोस्तों जल्दी से इसकी Unboxing स्टार्ट करते हैं। तो जैसा आप देख सकते हैं दोस्तों बॉक्स के अंदर काफ़ी अच्छी पैकिंग के साथ haylou smart watch GST दिख जाती है, जो कि बॉक्स के अंदर आपको सबसे टॉप पे दिखेगी। इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। अभी सबसे पहले मैं आपको बाकी बॉक्स के कंटेंट्स दिखा देता हूँ। इधर आपको इसकी यूज़र मैनुअल दिख जाएगी, जिसकी अभी आपको कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं सारी डिटेल्स आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। इधर आपको इसकी एक केबल दिख जाएगी जो कि मैग्नेटिक चार्जिंग केबल है, जैसा आप इधर देख सकते हैं। और अगर दोस्तों बॉक्स के अंदर आगे देखें तो और कुछ बॉक्स के अंदर नहीं है। काफ़ी डिसेंट पैकेजिंग लगी मुझे और सारे प्रोडक्ट्स काफ़ी अच्छे से इसके अंदर पैक्ड हैं।
तो दोस्तों अब आ जाते हैं मेन प्रोडक्ट पे, जो कि है haylou की smartwatch gst। तो दोस्तों जैसा आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी की smartwatch है, फुल्ली मेटालिक बॉडी है इसकी और साथ ही साथ दोस्तों स्क्रीन का जो साइज़ है वो काफ़ी अमेजिंग है। 1.69 इंचेस का डिस्प्ले है। सारे फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस मैंने लेफ्ट साइड पे बता दिए हैं, तो आप उनको देख सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों स्ट्रैप की क्वालिटी मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है, जो कि दोस्तों चेंजेबल स्ट्रैप्स हैं, जैसा आप इधर देख सकते हैं। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूँ दोस्तों, इधर बेजल का साइज़ थोड़ा नीचे ज़्यादा है और ऊपर कम है, तो बेजल साइज़ इसमें आपको थोड़ा ज़्यादा दिख जाएगा। लेकिन दोस्तों जो इसका प्राइस है, जो कि मैं वीडियो के एंड में आपको एग्जैक्ट प्राइस बताऊंगा, उसके हिसाब से smartwatch काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है। और दोस्तों बिल्ड क्वालिटी ने मुझे सबसे ज़्यादा इंप्रेस किया है, क्योंकि दोस्तों इसका स्ट्रैप और वॉच की बिल्ड क्वालिटी दोनों ही काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और ड्यूरेबल हैं। तो दोस्तों अब जल्दी से मैं smartwatch को थोड़ा टाइम यूज़ करूंगा और उसके बाद आपको इसका ऑनेस्ट Review बताऊंगा। तो जैसा आप इधर देख सकते हैं दोस्तों, मैंने अपनी smartwatch को अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट कर लिया और मुझे इसकी डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है। ऑल्दो इसका डिस्प्ले 1.69 इंचेस का टीएफटी डिस्प्ले, लेकिन इसकी पिक्सल क्वालिटी बिल्कुल अच्छी है और बिल्कुल भी इसके पिक्सल लीक नहीं हो रहे। तो दोस्तों अब जल्दी से इसका यूज़र इंटरफेस देखते हैं, जो कि मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया और काफ़ी ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली है। तो जैसा आप इधर देख सकते हैं, लेफ्ट में अगर जाएं तो इधर आपको ब्रीदिंग एक्सरसाइज के लिए ऑप्शन मिल जाती है 1 मिनट्स और 2 मिनट्स की। और उसके बाद दोस्तों लेफ्ट में आपको दिख जाती है वेदर रिपोर्ट, जो कि आगे के 3 दिन तक का भी आपको वेदर एक्सेस दे देता है आपके फ़ोन के साथ सिंक्रोनाइज करके। इधर आपको स्लीप मॉनिटरिंग मिल जाती है, एस पी ओ टू मॉनिटरिंग मिल जाती है, हार्ट रेट मॉनिटरिंग मिल जाती है, जो कि मैं आपको अभी एक प्रोफेशनल ऑक्सीमीटर के साथ कंपेयर करके बताऊंगा। इधर लेफ्ट में आपको स्टेप्स दिख जाते हैं, जो कि मैंने मेजर किए हैं बिल्कुल काउंट करके, और मैंने ऑलमोस्ट 52 स्टेप्स चले थे और इसने 54 दिखाया, तो इसकी एक्यूरेसी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और दोस्तों अगर बात करें नीचे मेन्यू की, तो मेन्यू में आपको इधर स्टैट्स दिख जाते हैं, वही जो मैंने अभी आपको दिखाया। और साथ ही साथ blood oxygen monitor, S P O two monitor, sports mode, जो कि 12 स्पोर्ट्स मोड है, जैसा आप इधर देख सकते हैं, jogging, fast walking, biking, climbing, spinning, yoga, indoor running, सब स्पोर्ट्स मोड आपको इधर दिख जाएंगे। Integrated training, gymnastics, basketball, football, rowing, ये सारे स्पोर्ट्स मोड को आप एक्सेस कर सकते हैं एक ही वॉच में। और weather access, sleep monitoring, notice, जो कि दोस्तों आप इधर जितने भी मैसेजेस और नोटिफिकेशन आएंगे वो आपको सारी इधर दिख जाएंगी, आप अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हैं आप अपने फ़ोन का डायरेक्टली वॉच के थ्रू। मोर सेटिंग्स में अगर हम जाते हैं तो इधर आपको स्टॉप वॉच दिख जाती है, काउंटडाउन दिख जाता है, फाइंड माई फ़ोन का फीचर मिल जाता है और ब्रीदिंग ट्रेनिंग मिल जाती है, जैसा मैंने आपको बताया। और सेटिंग्स की बात करें तो दोस्तों इधर आप इजीली अपने वॉच फेसेस को चेंज कर सकते हैं, जैसा आप इधर देख सकते हैं ये अलग-अलग वॉच फेसेस आपको दिख जाएंगे इधर। तो मैं अभी लगाना चाहूँगा ये वाला वॉच फेस, तो देखते हैं दोस्तों यहाँ पे वॉच फेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो मैंने इसको सेट कर दिया है। और अगर और सेटिंग्स के बारे में डिस्कस करें तो इधर आपको दिख जाती है ब्राइटनेस कंट्रोल, तो ब्राइटनेस को भी आप इंक्रीज़ कर सकते हैं, तो ये इसकी मैक्सिमम ब्राइटनेस है। लेकिन दोस्तों मुझे इसकी हाफ सेटिंग्स में ही काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस लग रही है, तो इसलिए मुझे ज़्यादा ब्राइटनेस की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आगे बात करें अबाउट द डिवाइस, तो इधर आप देख सकते हैं सारे डिवाइस की डिटेल्स हैं जो कि मेरे फ़ोन के साथ कनेक्टेड है। आप इधर से पावर ऑफ और रीसेट कर सकते हैं। तो ये सारी डिटेल्स तो मैंने आपको बता दी। अब जल्दी से दोस्तों चेक करते हैं इसकी एक्यूरेसी लेवल्स और साथ ही साथ मैं आपको कुछ और डिटेल्स बताऊंगा इस smartwatch से रिलेटेड।
तो दोस्तों मैंने अपनी smartwatch को अपने हाथों में पहन लिया और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसकी स्ट्रैप क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और काफ़ी कंफर्टेबल है और मेरे हाथों में smartwatch काफ़ी ज़्यादा अच्छे से फिट हो गई है और मुझे smartwatch का एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। तो दोस्तों अब आप जैसा देख सकते हैं मैं आपको एक प्रोफेशनल ऑक्सीमीटर के साथ smartwatch की एक्यूरेसी चेक करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे एक ऑक्सीमीटर है और अब मैं आपको smartwatch में इसका ब्लड ऑक्सीजन और हार्ट रेट मॉनिटर चेक करके दिखाता हूँ। तो सीधा मेन्यू में जाते हैं दोस्तों। मेन्यू में जाके मैंने एस पी ओ टू पे क्लिक कर दिया और स्टार्ट मेजरिंग पे क्लिक कर दिया। तो जैसा आप देख सकते हैं दोस्तों बी पी एम तो बिल्कुल मैच हो रहा है। अराउंड smartwatch में भी 91 दिखा रहा है और एस पी ओ टू मॉनिटरिंग में भी 91 दिखा रहा है। तो दोस्तों बी पी एम अभी देखिए 97 और 97 इधर भी है और साथ ही साथ ऑक्सीजन लेवल्स भी 99 और 100 है। तो एक्यूरेसी लेवल इस smartwatch का काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे, बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं है एक्यूरेसी लेवल में। यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है लो बजट सेगमेंट की smartwatch में, ज़्यादातर एक्यूरेसी नहीं मिलती, लेकिन इस smartwatch में एक्यूरेसी को भी कॉम्प्रोमाइज़ बिल्कुल नहीं किया और आप ट्वेंटी फोर सेवन मॉनिटरिंग कर सकते हैं और इमरजेंसी अलर्ट्स आपके फ़ोन पे चले जाएंगे। तो दोस्तों ओवरऑल इस smartwatch का यूज़र एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, स्पोर्ट्स मोड भी काफ़ी ईजी टू यूज़ लगे और साथ ही साथ दोस्तों जो इसकी ऐप है वो भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। जैसा आप इधर देख सकते हैं इसकी ऐप में आपको जितने भी स्टैट्स हैं वो सब दिख जाएंगे, जितने भी आपने स्टेप्स चले हैं, B P M, heart rate monitor, weather report, हर चीज़ आपको दिख जाएगी और आप इससे अपनी फिटनेस एक्टिविटी को भी ट्रैक कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों आप अपने डिवाइस की ज़्यादा यहाँ पे आके सेटिंग्स भी चेंज कर सकते हैं, कॉल अलर्ट्स को ऑन कर सकते हैं, साथ ही साथ मैसेज अलर्ट्स को ऑन कर सकते हैं और जितनी भी डिटेल्स हैं उनको आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं इजीली। हार्ट रेट मॉनिटरिंग को आप मैनुअल पे भी कर सकते हैं और ऑटो पे भी कर सकते हैं। मैं twenty four seven heart rate monitoring को ऑन रखता हूँ और साथ ही साथ S P O two monitoring को मैं मैनुअली पे रखता हूँ। तो दोस्तों ये सारी डिटेल्स smartwatch की मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है। इसके बजट प्राइस के हिसाब से मुझे smart watch one of the best smart watch लगी है अभी तक के बजट की। लेकिन दोस्तों एक बात है कि ये smartwatch अभी इंडिया में अवेलेबल नहीं है, तो अगर आप इस smartwatch को लेना चाहते हैं तो आपको इसको अली एक्सप्रेस से ख़रीदना पड़ेगा या फिर अमेजॉन डॉट कॉम से ख़रीदना पड़ेगा। अमेजॉन डॉट कॉम पे smartwatch आपको मिल जाएगी 2000 से 3000 रुपये में और टू बी प्रिसाइज दोस्तों ट्वेंटी फाइव डॉलर से लेके थर्टी डॉलर्स के बीच में। तो दोस्तों इस smartwatch का ओवरऑल एक्सपीरियंस आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए। अब मैं जल्दी से आपको बताता हूँ कि इस Giveaway में आप कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों अगर आपको smartwatch के Giveaway में पार्टिसिपेट करना है तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर देना है, नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको smartwatch का सबसे बेस्ट पार्ट कौन सा लगा और इस वीडियो का सबसे बेस्ट पार्ट कौन सा लगा, और साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो को आपको अपने 10 दोस्तों या 10 ग्रुप्स के साथ शेयर करना है। तो दोस्तों ऑटोमेटिकली आप इस Giveaway में पार्टिसिपेट कर लेंगे और इंस्टाग्राम या फेसबुक पेज पे Tech Manzil के मैं आपका इसका Giveaway विनर अनाउंस कर दूंगा, तो ज़रूर वहाँ जाके हमें फॉलो कर लीजिए।
तो दोस्तों ओवरऑल इस smartwatch का मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी, Unboxing, Review, Giveaway से लेके सारी डिटेल्स, प्राइस भी बता दिया। लेकिन दोस्तों अब अगर बात करें आपके डाउट्स की तो वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम विद इन 24 आवर्स उनको सॉल्व करने का ट्राई करेंगे। और दोस्तों एक और बात, जो लोग चाइनीज़ प्रोडक्ट्स नहीं लेना प्रेफर करते उनके लिए काफ़ी अमेजिंग smartwatch का Unboxing, Review और Giveaway यूट्यूब पे सबसे पहले आने वाला है, जो कि है दोस्तों डिफाई की लेटेस्ट smartwatch स्पेस। जी हाँ दोस्तों, डिफाई ने अपनी लेटेस्ट smartwatch लॉन्च कर दी है जिसका नाम है डिफाई स्पेस। और दोस्तों जैसा आप जानते हैं डिफाई के प्रोडक्ट्स काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होती हैं, just like boAt smart watches, Defy की स्मार्ट वॉचेस भी काफ़ी अच्छे प्राइस पे और अच्छी क्वालिटी की वॉचेस आपको देती हैं। और डिफाई स्पेस काफ़ी अमेजिंग प्राइस पे लॉन्च होने वाली है फ्लिपकार्ट पे, तो उसकी Unboxing, Review और Giveaway वीडियो भी सबसे पहले हम यूट्यूब पे ले आएंगे। तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन पे ऑल प्रेस करके रखिए। काफ़ी सारे लेटेस्ट प्रोडक्ट्स की Unboxing, Review और Giveaway इस चैनल पे आने वाले हैं। तो आशा है दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करिए और सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। Thank you दोस्तों।